हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाएंगे अरबी के पत्ते के क्रिस्पी एवं स्वादिष्ट पकौड़ी। इस तरीके से आप कभी नहीं बनाए होंगे, एकदम अलग तरीका से हम बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये अरबी के पत्ते हैं, इसको हम अच्छी तरह से धोकर ले लिए हैं। इसमें से जो सबसे छोटा-छोटा पत्ता है आप देख सकते हैं, ये छोटे-छोटे पत्ते हैं दो तीन, इसको हम बारीक बारीक साग के जैसा काट लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में। आप देख सकते हैं इस तरह से साग के जैसा काट लिए हैं।
इस पत्ता को हम बेसन में यूज करेंगे।
अब हम बेसन तैयार करेंगे पत्ते में लगाने के लिए। तो ये कटोरी देख रहे हैं आप, उसी कटोरी से हम एक कटोरी बेसन को छान कर ले लिए हैं। तो एक बड़े बाउल में डाल लेंगे। आप देख सकते हैं बेसन हम डाल लिए हैं। तो हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर डालेंगे, इससे अच्छे टेस्ट आएंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, दो चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद है तो आप लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। हम यहाँ लाल मिर्ची पाउडर का यूज नहीं किए हैं। आप देख सकते हैं ये एक कप से थोड़ा पानी है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम बैटर तैयार करेंगे अरबी के पकौड़े के लिए। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर ज़्यादा लूज भी हो सकता है और बैटर में गुठलियाँ भी हो सकता है। इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर चम्मच की सहायता से एक ही डायरेक्शन में चम्मच को घुमाएंगे, तभी परफेक्ट बैटर तैयार होगा। बैटर ना ही ज़्यादा लूज रखना है और ना ही ज़्यादा सख्त। आप देख सकते हैं इस तरह से एक ही डायरेक्शन में चम्मच को घुमाना है, तभी परफेक्ट हमारा अरबी के पकौड़े तैयार होगा। कोई भी पकौड़े का बैटर हम इसी तरह से तैयार करते हैं। इस तरह से तैयार करने से पकौड़े अच्छे बनेंगे, बैटर भी परफेक्ट बनकर तैयार होगा, गुठलियाँ नहीं पड़ेगा। इस तरह से आप चम्मच से देख सकते हैं हमारा अरबी के पत्ते के लिए परफेक्ट बैटर तैयार है। इतना पानी बच गया है। हम बैटर को रेस्ट के लिए भी नहीं रखेंगे। चलिए अरबी के पत्ता बिछा लेते हैं। इस तरह से प्लेट रख लिए हैं, बड़ा प्लेट।
तो ये जो टाइट वाला डंठल है अरबी के पत्ते में, उसको इस तरह से काट कर निकाल लेंगे, तभी अच्छे पकौड़े बनेंगे। ये वाले पार्ट हार्ड होता है, इसलिए इसको काट कर इस तरह से निकाल लेना है। आप देख सकते हैं। तो चलिए इस तरह से पत्ते बिछा लिए हैं। फिर एक दूसरा पत्ता भी ले लेते हैं। पहला वाले पत्ते में अच्छी तरह से बेसन का लेप लगा लेंगे इस तरह से हाथ की सहायता से या चम्मच की सहायता से, जैसे भी आपको आसान लगे आप लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं एक पत्ते में हम बेसन लगा लिए हैं। अब हम दूसरा पत्ता लेंगे, उसके ऊपर से इस तरह से ढक देंगे। आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी हम बेसन लगाएंगे, बेसन का लेप इस तरह से आप देख सकते हैं। हाथ की सहायता से फैलाते जाएंगे। हाथ से थोड़ा जल्दी बेसन फैल जाता है, चम्मच में थोड़ा दिक्कत होता है। हाथ से ही हम जल्दी जल्दी लगा लेते हैं। आप देख सकते हैं हम दूसरे पत्ते में भी बेसन लगा लिए हैं। तो इस तरह से फोल्ड करेंगे ऊपर के भाग। आप देख सकते हैं इस तरह इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। ये अरबी के पत्ता बहुत ही स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड, अरबी के पत्ते की पकौड़ी। और इस तरह से बनाएंगे तो और भी स्वादिष्ट लगेंगे और क्रिस्पी पकौड़ी बनकर तैयार होगा। उम्मीद है कि आप इस तरीके से कभी नहीं बनाए होंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम फोल्ड कर लिए हैं। ऊपर से इस तरह से फोल्ड कर देंगे, ऊपर वाले भाग को इस तरह से फोल्ड कर देंगे। आप देख सकते हैं इसी तरह से हम सारे अरबी के पत्ते तैयार कर लेंगे जितना पत्ता है। आप देख सकते हैं ये धागा है, धागा बांध देंगे तो ये खुलेंगे नहीं, अरबी के पत्ते आसानी से चिपके हुए रहेंगे। बाद में धागा को काट लेंगे स्टीम होने के बाद। अभी हम इस तरह से बांध लेते हैं तो आसानी से चिपके हुए रहेंगे, खुलेंगे नहीं। आप देख सकते हैं दो धागा लिए हैं, दोनों साइड से बांध दिए हैं अरबी के पत्ते के पकौड़ी को। तो हम इसी तरह से जितना पत्ता है दो तीन जितना होगा उतना बना लेंगे और बांध लेंगे इस तरह से धागे से। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम बांध कर तैयार कर लिए हैं। इसी तरह से आप देख सकते हैं हम सारे पत्ते को बेसन लपेट कर बांध लिए हैं, तीन बंद कर तैयार हुआ है। तो चलिए स्टीम कर लेते हैं। इधर कढ़ाई में एक छोटा चम्मच तेल डाले हैं, रिफाइन ऑयल या सरसों तेल कुछ भी डाल सकते हैं। तो हम एक एक करके तीनों को रख देंगे। हम तेल में स्टीम करेंगे फ्रेंड, आप पानी में भी कर सकते हैं। पानी वाला भी हम पहले वीडियो शेयर कर चुके हैं अरबी के पत्ते का।
तेल में आप स्टीम करेंगे तो और भी स्वादिष्ट क्रिस्पी अरबी के पकौड़ी बनकर तैयार होता है फ्रेंड। ज़्यादा तेल नहीं, बस एक छोटा चम्मच डाल दीजिए और उसमें रखकर लो फ्लेम में ढककर पाँच सात मिनट तक स्टीम कर लीजिए, ज़्यादा देर तक भी नहीं। तो आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद एक तरफ़ से सिक गया है तो हम पलट लेते हैं आराम आराम से कलछी की सहायता से। स्टीम होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक साइड तीन मिनट में स्टीम हो गया है, आप देख सकते हैं। तो हम सारे को पलट लेते हैं इस तरह से। आप देख सकते हैं एक साइड से पलट दिए हैं, फिर से ढककर दो तीन मिनट सेकने देंगे। दो तीन मिनट हो गया है तो अब हम निकाल लेते हैं। ये अरबी के पकौड़ी अच्छी तरह से स्टीम हो गया है तो चलिए अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं हम प्लेट में निकाल लिए हैं तो थोड़ा देर ठंडा होने देते हैं। दस मिनट ठंडा होने के बाद अब हम चाकू की सहायता से छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। आपको जितना बड़ा पीस पसंद है, छोटा बड़ा, उस तरह से आप काट सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम काट लेंगे। धागा को पहले धागा हम काट कर निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से चाकू की सहायता से काट लिए हैं हम सारे धागा को। तो चलिए अब हम इस तरह से चाकू की सहायता से पीसेस काट लेते हैं। इसी तरह से हम सारे पीसेस काट लेंगे। अगर चाकू से काटने में परेशानी होता है तो इस तरह से आप फांसुल से भी काट सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह से बहुत आसानी से कट जाता है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हम सारे पकौड़ी को काट लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे पीसेस बने हैं। तो चलिए हम इसको पका लेते हैं, सेक लेंगे। एक चम्मच हल्का सा तेल लगा लेंगे तवे पे। तवा अच्छा से गर्म हो गया है। अब हम एक एक करके जितना स्पेस होगा उतना अरबी के पकौड़ी तवे पे डाल देंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं इस तरह से कलछी की सहायता से चारों किनारे किनारे हल्का हल्का तेल डाल देंगे। हम सरसों तेल में अरबी के पकौड़े बना रहे हैं। हम ज़्यादातर सरसों तेल ही इस्तेमाल करते हैं कोई सब्जी या पकौड़े बनाने में, क्योंकि हमको ज़्यादातर रिफाइंड खाना मना है, इसलिए नहीं खाते हैं। बहुत कम ही यूज करते हैं रिफाइंड।
तो आप देख सकते हैं तीन मिनट तक सिक गया है एक साइड से। तो अब हम पलट लेंगे। मीडियम फ्लेम में ही सेकना है, तभी पकौड़ी क्रिस्पी बनेंगे। हाई नहीं करना है फ्लेम को, नहीं तो पकौड़ी जलने लगेंगे। आप देख सकते हैं, वाओ, कितने अच्छे कलर आ गया है एक साइड से पकौड़े में। तो अब हम इसी तरह से सारे पकौड़ी को पलट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं सारे अरबी के पकौड़े को पलट लिए हैं। अब दूसरे साइड भी तीन मिनट तक सिकने देते हैं। तो आप देख सकते हैं सारे पकौड़ी अच्छी तरह से दोनों साइड से सिक गए हैं, क्रिस्पी हो गए हैं फ्रेंड। तो इसी तरह से हम पकौड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो पकौड़ी हमारा सर्व करने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे पकौड़ी, क्रिस्पी, स्वादिष्ट पकौड़ी बनकर तैयार हुआ है। तो आप एक बार इस तरीके से अरबी के पत्ते की पकौड़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। आप इस तरह से एक बार बना लेंगे तो आप बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे। अरबी के पत्ते की पकौड़ी बनाना इस तरह से बहुत आसान है और बहुत स्वादिष्ट क्रिस्पी बनकर तैयार होता है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं एक पकौड़ी हम तोड़ के दिखा रहे हैं, कितने क्रिस्पी स्वादिष्ट पकौड़ी बनकर तैयार है। तो आप वीडियो को फुल वॉच करें फ्रेंड, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो को फुल वॉच करने से तभी रेसिपी अच्छे बनेंगे। अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें। अगर पुराने हैं तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।